जय हिंद दोस्तों, मैं हूं अनूप और आप सब लोग देख रहे हैं Global Conflict. दोस्तों, India को अपना पहला Rafale एयरक्राफ्टों के बैच जुलाई महीने में ही मिल चुका था, जबकि Indian Air Force में इन एयरक्राफ्टों को ऑपरेशनली सितंबर महीने में इंट्रोड्यूस किया गया। दोस्तों, India को जब पांच Rafale aircraft का डिलीवरी हुआ था, तब से लेके China और पाकिस्तान के मन में एक तरीके से इन एयरक्राफ्टों को लेके डर भरा हुआ है। और अब सुनने को आ रहा है कि Indian Air Force को सेकेंड बैच के Rafale के डिलीवरी November महीने में हो जाएगा। दोस्तों, सेकेंड बैच के Rafale आने के बाद Indian Air Force का कैपेबिलिटीज तो बढ़ेगा ही, साथ में China और पाकिस्तान का मन के अंदर जो डर है वो भी उतना ही हद तक बढ़ेगा। कुछ अनऑथोराइज्ड इंफॉर्मेशनों के मुताबिक Indian Air Force को दूसरे बैच के Rafale एयरक्राफ्टों के डिलीवरी November के दूसरे हफ्ते में हो सकता है और इस बार इन Rafale का संख्या तीन से चार हो सकता है। कौन कौन सा कॉन्फ़िगरेशन के Rafale India को मिलेगा, मतलब सेकेंड सीटेड वर्जन या सिंगल सीटेड वर्जन, कौन सा एयरक्राफ्ट India को अब फ्रांस द्वारा हैंडओवर किया जाएगा उसके बारे में कुछ खुलासा नहीं किया गया है। लेकिन इन एयरक्राफ्टों को पूरा हथियारों के साथ लैस करके भारत को दिया जाएगा, ये तो कंफर्म है। दोस्तों, पिछले महीने मतलब सितंबर 10 तारीख को जब Rafale एयरक्राफ्टों को ऑपरेशनली Indian Air Force में शामिल किया जा रहा था, तभी फ्रेंच डिफेंस मिनिस्ट्री की तरफ से बयान देते हुए बताया गया था कि India के साथ फ्रांस का ये बिजनेस काफी सफल रहा और फ्रांस चाहता है कि India आने वाले समय में भी फ्रांस के साथ इसी तरीके से और डीलों को भी आगे बढ़ाए। और तब से यह भी अंदाजा लगाया जा रहा था कि India शायद और कुछ Rafale एयरक्राफ्टों को भी फ्रांस से खरीद सकता है। और दोस्तों, इस बात के ऊपर संभावनाएं तब और बढ़ गया जब air chief marshal R K S Bhadauria द्वारा एडिशनल Rafale को लेकर बयान देते हुए जब कहा गया कि India द्वारा फिलहाल और 36 Rafale को लेकर भी सोच विचार किया जा रहा है। दोस्तों, Rafale एयरक्राफ्टों के डील जब भारत और फ्रांस के बीच में हस्ताक्षर हुआ था, तभी कंडीशन रख दिया गया था कि India को पहले बैच के डिलीवरी के हर दो महीने के अंतराल में एक एक बैच के डिलीवरी मिलेगा, ताकि Indian Air Force को जल्द से जल्द छत्तीस Rafale एयरक्राफ्टों का डिलीवरी कर दिया जा पाए। और अब फ्रांस की तरफ से इन बातों के ऊपर ध्यान रखते हुए एयरक्राफ्टों का डिलीवरी किया जा रहा है, जबकि एक्सपेक्ट तो यह भी किया जा रहा है कि अगर इसी तरीके के टाइमलाइन के तहत आगे बढ़ा जाए तो India को थर्ड बैच के डिलीवरी इसी साल के अंत तक मिल जाना चाहिए, जो Indian Air Force के ताकत को और बढ़ाएगा। दोस्तों, China के साथ टेंशन के दरमियान India के Rafale aircraft China के Air Force के खिलाफ एक गेम चेंजर बन सकता है और इन एयरक्राफ्टों का इस्तेमाल करके India आसानी से China के एयर डिफेंस सिस्टमों को भेद करके ग्राउंड टारगेट और एयर डिफेंस सिस्टमों को ध्वस्त कर पाएगा। और दोस्तों, इससे India का कैपेबिलिटी इसीलिए बढ़ेगा क्योंकि अगर China के एयर डिफेंस सिस्टम Rafale द्वारा ध्वस्त हो जाता है तो India के अन्य एयरक्राफ्ट मतलब सुखोई थर्टी एम के आई, मिराज टू थाउजेंड और मिग ट्वेंटी नाइन जैसे एयरक्राफ्ट आसानी से China के एयर स्पेस के अंदर घुस के तबाही मचा पाएगा। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो उसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।